नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर market Ki information पर। और जो पहला जो शेयर लेने वाला हूँ वो है मेजेस्को। ये देखिए, इसके अंदर में अगर आप पाँच दिन देखें चाहे एक महीने का चार्ट देखें, बेसिकली जो शेयर का प्राइस है वो ऊपर की तरफ भागता हुआ जा रहा है, भाई भागता हुआ जा रहा है, रुकने का नाम नहीं ले रहा है, ठीक है। और ऊपर की तरफ कहाँ तक आ गया भैया, ये गिरा था जब ये बारह रुपये का शेयर था और आज देख सकते हैं आप छब्बीस रुपये पाँच पैसे का शेयर है, ऑलमोस्ट डबल हो चुका है, ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। कितने दिन के अंदर में? केवल और केवल एक महीने के अंदर में जो है शेयर ने डबल मार दिया है, ठीक है। अब उससे आने से पहले क्या हो रहा था, जब शेयर का जब स्प्लिट चल रहा था या डिविडेंड जो कंपनी दे रही थी बेसिकली, तो डिविडेंड के अंदर में क्या था कि कंपनी बहुत बड़ा डिविडेंड दे रही थी और शेयर का प्राइस जो है वो इतना नीचे आ रहा था कि अगर लोग सोच रहे थे कि भाई अगर प्राइस गिर जाएगा तो शेयर तो नेगेटिव में चला जाएगा, लेकिन वो ऐसा नहीं होता, उसकी फेस वैल्यू से शेयर को काउंट किया जाता है। तो बेसिकली आप देख सकते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बहुत अच्छा है, रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत अच्छा है, फेस वैल्यू स्टिल इसकी फाइव है और डिविडेंड तो इसने कंपनी ने बहुत ही शानदार डिविडेंड जो है अभी दिया है, ठीक है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं जो नेट प्रॉफिट क्वार्टर है वो इतना तगड़ा गया है, इतना तगड़ा गया है कि कंपनी ने ढेर सारा प्रॉफिट जो है वो दे डाला है, एक सौ सोलह परसेंट का जंप आया है क्वार्टर के अंदर में, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं नेट प्रॉफिट जो है कंपनी ने कितना बढ़िया कमाया है, नौ से सीधा इस क्वार्टर में एक हज़ार सात सौ अट्ठावन रुपीस का जो क्वार्टर कमाए। देखिए 69 से ईयर टू ईयर की बात करेंगे तो 1800 करोड़ का जो है क्वार्टर कंपनी ने कमाया। बोरिंग्स के मामले में बात करेंगे तो डेट फ्री कंपनी है, जीरो, ठीक है। और नीचे अगर हम चलते हैं प्रमोटरशिप होल्डिंग, देखिए एफ I S ने खतरनाक पैसा लगा रखा है, डी I S ने भी पैसा लगा रखा है, जनता के पास में केवल छत्तीस परसेंट है, ठीक है। तो आप स्टिल इस शेयर के अंदर एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। ये आपको स्टिल आपके पैसे जो है वो डबल टिबल कर सकता है। आलोक इंडस्ट्री सेकंड शेयर जो है इसके अंदर भी मुकेश अंबानी का जो है 75% का स्टेक जो है लगा हुआ है, ठीक है। कंपनी जो है कंसोलिडेशन पीरियड के अंदर है, देख सकते हैं आप, ये कंसोलिडेशन पीरियड है, ये आपका पेशेंस चेक है। भाई कंसोलिडेशन का मतलब ये होता है कि शेयर ने अपने आप को स्टेबल कर लिया है, अब यहाँ से वो नीचे नहीं, यहाँ से केवल वो ऊपर ही जाएगा, यहाँ से वो केवल ऊपर ही जाएगा। और आलोक इंडस्ट्री जो है वो एक अनादर 2020 के पेनी मल्टीबैगर स्टॉक के अंदर आता है जिसने भयंकर तरीके से रिटर्न दिया है, भयंकर तरीके से रिटर्न दिया है। और 2021 के अंदर भी ये काफ़ी अच्छा जो है वो जंप मार सकता है, ठीक है, आलोक इंडस्ट्री के अंदर में। और कंपनी ने जो है लास्ट क्वार्टर ही 2000 करोड़ का कमाया था, जो कि नेगेटिव से सीधा 2000 करोड़ रुपए का था। तो ये एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और क्वार्टरली रिजल्ट जो है इसका मंडे को ही आ रहा है, तो आप बस वेट एंड वॉच करें, ठीक है, मंडे को। और आने से पहले मैं बोलता हूँ कि आप इसको खरीद के रख लें। trident का जो शेयर है ये भी काफ़ी अच्छा शेयर है, फिलहाल पंद्रह रुपये के आसपास जो है ट्रेंड कर रहा है। देखिए trident के अंदर में एक जंप था यहाँ पर साढ़े पंद्रह रुपये के आसपास, फिर डिप किया। यहाँ पर जिसने बाय किया बहुत ही बढ़िया है। मैं कह रहा हूँ बाय ऑन डिप, अच्छे शेयर को बाय ऑन डिप करना चाहिए। जब कभी भी डिप आता है तो आपको उसको बाय करना चाहिए। trident के अंदर में देखिए आपको यहाँ पर यूरोपियन पेटेंट का एक गेन मिला दो परसेंट का शेयर के अंदर में, ठीक है। और दस दिन के अंदर जो है वो शेयर कितना परसेंट जूम हुआ है, 78% के आसपास जो है वो शेयर ने जूम किया है। अब ये दोनों जो आलोक इंडस्ट्री और trident है ये सब जुड़े हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्री से। देखिए पहले टेक्सटाइल इंडस्ट्री क्या हुआ करता था कि सेवन परसेंट थी 2010 से 2015 में, 2015 से 2020 में कितना हुआ, साढ़े आठ परसेंट के आसपास हो गया। और जब 2000 अब जो नया वाला आएगा 2021 से 25 वाला, उसके अंदर आप देख सकते हैं इतना भयंकर, इतना भयंकर जो है वो आपको प्रॉफिट होने वाला है। इतनी भयंकर इस तरीके से जो है टेक्सटाइल इंडस्ट्री ऊपर जाने वाली है। और प्रधानमंत्री मोदी जी जो हैं वो प्रधानमंत्री जी कल्याण योजना के अंदर भी जो है काफ़ी औरतों को या बेरोजगारों को, एम एस एम ईज़ को जो है वो काफ़ी सपोर्ट करने वाले हैं और उसके अंदर टेक्सटाइल एक बहुत बड़ा रोल निभाएगा। थोड़ा सा मैं आपको आउट ऑफ ट्रैक लेके चल रहा हूँ। देखिए एफ I I S ने क्या किया कि 971 करोड़ का वापस से बाय किया, बाय ऑन डिप, ठीक है। एफ I S ने स्टिल हज़ार करोड़ के शेयर जो है बाय किए, जबकि मार्केट साढ़े पाँच सौ पॉइंट नीचे गिरा था, ठीक है। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पेज की तरफ। एक बहुत ही बड़ी लाइन है, फ्यूचरिस्टिक लाइन है। अगर आप देखें अप्रैल से दिसंबर तक जितना इम्पोर्ट हुआ है ना वो डाउन हो गया है, कितना, उनतीस परसेंट डाउन हो गया है ईयर टू ईयर के अंदर में, ठीक है। ट्रेड मिनिस्ट्री ने ये अभी दिया तो उनतीस परसेंट डाउन हुआ है, तो ये खपत कहाँ से होगी भैया, मैन्युफैक्चरिंग से होगी, इंडियन मैन्युफैक्चरिंग से होगी। और इंडियन मैन्युफैक्चरिंग का मतलब यहीं से, तो बहुत सारा बेरोज़गारी जो अभी फैली हुई है वो हो जाएगा ख़त्म और सब लोगों को रोज़गार मिलेगा। और जो जहाँ पर टेक्सटाइल एंड ऑल का यहाँ से काफ़ी जो है एक्सपोर्ट को काफ़ी बढ़ावा मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक्सपोर्ट के लिए मैंने बताया है, तो जो एक्सपोर्ट है वो बेसिकली क्या हो रहा है, एक्सपोर्ट जूम हो रहा है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक्सपोर्ट काफ़ी जूम है, सत्ताईस पॉइंट वन फाइव बिलियन है, जो कि पहले छब्बीस पॉइंट एटी नाइन बिलियन था। तो अब क्या है, अब एक्सपोर्ट के ऊपर में ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है। अगला जो शेयर है वो है शॉपर स्टॉप, और उसका क्वार्टर थ्री रिजल्ट आ गया था। नेट लॉस जो आया है वो 25 करोड़ रुपए का जो है नेट लॉस आया है फिलहाल क्वार्टर थ्री रिजल्ट के अंदर शॉपर स्टॉप का।
तो शॉपर स्टॉप का मैं पीयर कंपैरिजन आपको दिखा रहा हूँ सभी के साथ के अंदर आदित्य बिरला फैशन लाइफस्टाइल है, फ्यूचर एंटरप्राइज है। देखिए सबको लॉस हुआ, लेकिन सबसे कम जो लॉस हुआ है क्वार्टर वाइज वो लॉस किसको हुआ, शॉपर स्टॉप को। बाकी सबका ढाई ढाई सौ करोड़ का, दो दो सौ करोड़ का लॉस आया क्वार्टर वाइज। और देखिए ये लॉस क्या है, कोरोना काल के अंदर भी क्या है, कम होता जा रहा है। देखिए ये लॉस 127 करोड़ का था, 120, 98 और सीधे सीधे नीचे आता जा रहा है 25। और ये देखिए ये ये स्थिति होने वाली है और ये पॉजिटिव साइन की तरफ ही जाएगा फिलहाल यहाँ से, ठीक है। उसके बाद में अगर आप ईयर टू ईयर भी अगर आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पर भी उसे नेगेटिव कमाए, एक सडनली जंप आया एंड पॉजिटिव हुआ, ठीक है। यहाँ कोरोना की वजह से जो है इसको लॉस का सामना करना पड़ रहा है, ठीक है, फिलहाल, क्योंकि अभी तक मॉल जो हैं वो पूरी तरीके से एक्सेस नहीं हुए हैं और एक्सेस हुए भी हैं तो क्या है कि उनको क्या हुआ, उनके ऊपर लिमिटेड टाइम बाउंडेशन हो गया बिकॉज ऑफ नाइट कर्फ्यू। देखिए बोरोइंग्स जो है कंपनी ने ऑलरेडी 500 करोड़ यहाँ पर कम कर लिए इस क्वार्टर के अंदर में, तो ये भी एक बहुत अच्छा साइन है। प्रोमोटर्स के पास ऑलरेडी देखिए स्टेक प्रोमोटर्स ने बढ़ा लिया, ये सबसे अच्छी बात थी क्योंकि बाय ऑन डिप किया प्रोमोटर्स ने, क्या किया है, बाय ऑन डिप किया है फिलहाल। ठीक है, डी I S ने 20% का पैसा लगा रखा है, एफ I S ने लगा रखा है, तो जनता के पास कितना है, केवल और केवल 9% के आसपास। देखिए जनता ने अपना स्टेक रिड्यूस कर रखा है यहाँ पे। तो मैं आपको कह रहा हूँ कि जहाँ पर 10% ही है ना जनता के पास है, वहाँ पर आपको एंटर होना चाहिए, ठीक है। अभी स्टॉक का प्राइस जो है वो दो सौ छः रुपये के आसपास चल रहा है, ठीक है। देखिए मार्केट गिरा लेकिन ज़्यादा कुछ गिरावट नहीं हुई, क्योंकि जो शेयर होते हैं ना फाइनेंशियल रिजल्ट आने से पहले ऑटोमेटिकली ऑटो करेक्ट हो जाते हैं। देखिए शेयर जो है छः सौ रुपये के आसपास गया था, देखिए शेयर यहाँ पर भी तीन सौ इक्कीस रुपये का था, डिप मारा अड़तालीस रुपये के आसपास आ गया, सब भाग गए और शेयर ने वापस एक नया हाई बनाया और नया हाई बनाया कितना, साढ़े चार सौ करोड़ रुपए के आसपास का। फिर गिरा, देखिए फिर गिरा, फिर हाई बनाया, फिर गिरा, फिर हाई बनाया, फिर गिरा यहाँ पर और फिर एक हाई बनाया यहाँ पर छह सौ रुपये के आसपास का। और अभी शेयर मिल रहा है आपको वन थर्ड प्राइस के अंदर में, तो आप स्टिल इसके अंदर आप एंट्री बना सकते हैं। नेक्स्ट जो शेयर है वो Dixon टेक्नोलॉजी है, one of my favourite share, ठीक है। और जिस चीज़ का मैं वेट कर रहा था वो अब आ चुका है और इस शेयर के अंदर मैं भी घुसने वाला हूँ फिलहाल के लिए। देखिए अप ट्रेंड चार्ट है, पूरा अप ट्रेंड चार्ट है। देखिए जब शेयर आया था तो ये शेयर था कितना, केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये का शेयर था। उसके बाद शेयर में देखिए गिरावट हुई, दो हज़ार रुपये तक आया, उन्नीस सौ चालीस रुपये तक आया। फिर क्या हुआ, कोरोना आया, कोरोना के बाद में शेयर को कोई फ़र्क पड़ा, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा भाई। चार हज़ार रुपये का शेयर था, सीधे आया पैंतीस सौ रुपये के आसपास। उसके बाद रैली देखिए आप, इतनी भयंकर रैली है इसके अंदर में, जो आज पंद्रह हज़ार रुपये का स्टॉक है। और मैं क्यों आपको स्टॉक के बारे में बता रहा हूँ, क्यों, क्योंकि इसका होने वाला है सब डिवीजन, बोर्ड मीटिंग है इसकी दो तारीख को और इसके बारे में है सब डिवीजन। सब डिवीजन का मतलब कि स्टॉक होने वाला है स्प्लिट और आपको मिलने वाले हैं एक शेयर के बदले।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए फरवरी सेकेंड 2021 ट्यूसडे को मीटिंग होने वाली है। Approve and audited financial result quarter ended December thirty first and the sub division of the equity share of the company Dixon technology. तो सब डिवीजन अगर होएगा ना तो मुझे लगता है कि वन इस टू या ये होगा टेन इस टू वन का, मतलब एक के बदले आपको दस शेयर आपको देखने को मिल सकते हैं Dixon technology के फिलहाल। हालांकि ये फाइव इस टू वन भी हो सकता है, लेकिन जितनी पॉसिबिलिटी है वो टेन इस टू वन की है। हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज लिमिटेड, देखिए अंडरडॉग शेयर है, अभी तक किसी की नज़र नहीं थी। जब market खुला था तब market अप था और ये शेयर डाउन था। जब market डाउन था तो ये शेयर क्या हुआ, ये शेयर भागना स्टार्ट किया और कितनी रैली दिखाई इसने, सेवन परसेंट की रैली दिखाई आपको। एक बार में पच्चीस रुपये सीधा का सीधा ऊपर चला गया, सीधा ऊपर चला गया। और हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी का अगर मैं आपको दिखाऊंगा अर्निंग्स तो आपकी आंखें फटी रह जाएंगी। एट्टी थ्री परसेंट का आर ओ ई और आर ओ सी ई है फोर्टी टू परसेंट का, भाई बहुत तगड़ा, बहुत तगड़ा। फेस वैल्यू दो रुपये के आसपास है इसका, ठीक है, दो रुपये ही है। एंड नीचे चलते हैं और आपको हैप्पीएस्ट माइंड का मैं आपको क्वार्टरली दिखा देता हूँ। ये देखिए नेट प्रॉफिट का जो क्वार्टर है स्टिल जो है वो प्रॉफिट में ही चल रहा है, प्रॉफिट में ही चल रहा है यहाँ से। और R O return on capital employed सीधा एल एन टी टेक्नोलॉजी के बराबर है और उन सबसे ऊपर है जो ऑलरेडी दिग्गज है इस कंपनी के। देखिए company quarter wise quarter wise perform करती जा रही है, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। अगर नेट प्रॉफिट को अगर आप देखें चौदह था और इस साल के अंदर उसने सेवेंटी टू कर लिया, सीधा का सीधा सेवेंटी टू कर लिया। और यहाँ पर आप बोरोइंग्स की बात करेंगे तो बोरोइंग्स कंपनी जो है सीधा सीधा कम करती जा रही है, कम करती जा रही है, अस्सी रह गई है अब। एंड नीचे अगर हम आते हैं और शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं तो देखिए प्रमोटर्स के पास 53 है, उसके बाद एफ आई एस के पास है जो उन्होंने इंक्रीज़ किया है, और डी I S के पास है और जनता के पास है। तो मैं कह रहा हूँ आपको ये शेयर आपको आपके पोर्टफोलियो में रखना ही रखना है। alkyl amines का जो शेयर है ये भी मेरा one of my favourite share है जो अभी तक चलता जा रहा है, ठीक है। और इसका भी ट्रेंडिंग चार्ट है लाइक Dixon technology की तरह, देख सकते हैं आप, एकदम वैसा ही चार्ट है, डिट्टो चार्ट है, कोई फेर बदल नहीं दिख रहा आपको। और alkyl amines का भी अगर आप रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और इक्विटी देखेंगे तो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। और कंपनी डिविडेंड भी देती है और फेस वैल्यू जो है वो इसका फाइव रुपीज़ के आसपास है, ठीक है, फाइव रुपीज़ है। और नीचे चलते हैं हम alkyl amines को भी अगर आप देखेंगे तो जो इसका क्वार्टर गया है वो पॉजिटिविटी गया है। देखिए सबका नेगेटिव जा रहा है, जबकि और अच्छी इंडस्ट्रीज़ हैं, ठीक है, सेल्स अच्छी जा रही है, ठीक है, बहुत बढ़िया जो है कंपनी वर्क करती जा रही है और क्वार्टर वाइज जो है इंक्रीज होता जा रहा है, चाहे कोरोना ही क्यों ना हो, ठीक है। नेट प्रॉफिट का क्वार्टर देखिए कोई फ़र्क नहीं पड़ा कोरोना का इसके ऊपर में, alkyl amines के ऊपर में, ठीक है।
स्टॉक का प्राइस सी ए जी आर देखिए दो सौ इकहत्तर परसेंट हो गया है। यहाँ का सी ए जी आर देखिए कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ वो भी बढ़ता जा रहा है, ठीक है। कंपनी के ऊपर बोरोइंग्स काफ़ी थी, लेकिन कंपनी के ऊपर बोरोइंग्स कितनी रह गई अब थर्टी फाइव। कंपनी ने बोरोइंग्स बिल्कुल ख़त्म कर दिया है, ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी होने वाली है, ठीक है। उसके बाद प्रमोटर होल्डिंग देखिए चौहत्तर परसेंट के आसपास है, क्या बढ़िया। उसके बाद एफ आई एस के पास भी पैसा लगा हुआ है, डी आई एस का भी पैसा लगा हुआ है, पब्लिक के पास कितना है ट्वेंटी थ्री परसेंट। और ये शेयर भी जो है सेकंड तारीख को जो है इसका सब डिवीजन होने वाला है कंपनी का। तो यहाँ पे देख सकते हैं Dixon technology board meeting quarter result stock split, alkyl amines chemical quarter result dividend plus stock split. तो देखिए दोनों बहुत ही अच्छे शेयर हैं। और इसका आप ले सकते हैं स्क्रीनशॉट, बेसिकली जो ये मेरा नंबर है इसका आप ले सकते हैं स्क्रीनशॉट, सॉरी ये इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और फिलहाल आप, आप इसको सेव कर सकते हैं और डीएम कर सकते हैं मुझे, क्योंकि यहाँ पर मिलती है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नॉलेज, ठीक है। नीचे टेलीग्राम ग्रुप का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, ठीक है, ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं चाहें तो, ठीक है। नीचे मैंने एंजल ब्रोकिंग का भी लिंक दिया हुआ है, जिसको भी भैया फ्री में अकाउंट खुलवाना हो, एक साल तक नो एम सी चार्जेस है, life time no brokerage charges है, तो फ्री के अंदर अकाउंट आपको मिल रहा है। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाके आप साइन अप कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद भी ए एम सी चार्जेस लगेगा, वो बीस रुपये पर मंथ लगेगा, इसका मतलब दो सौ चालीस रुपये, जो अदर ब्रोकरिंग हाउस के मुकाबले बहुत ही कम है। So guys thank you so much.